हेलो गाईज, वेलकम डूट एक यासर यूटिव चनल और कैस कुछी दिन पहले में आपको बताया था रियलमी जन्वरी में अपना एक बजट सेग्मेंट का स्मार्टफोन लाँच करने वाल है मुझे पता नहीं था रियलमी इतनी जल्दी लाँच करेगा अब ये डिवाइस कन्फर्म हो चुग है कि रियलमी 5i रहने वाल है प्राइस पॉइंट मैं आपको कन्फर्म बताऊंगा क्या कुछ आपको देखने को मिलेगी इंडिया लाँच डेट आपको क्या देखने को मिलेगी क्या कुछ कलर्स देखने को मिलेगी सारी डीटेल्स आज की स्टूडियो में एक ही वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी तो सी बात पर करते हैं एक वीडियो को लाइक ही वीडियो का लेका टार के ट्रक्टम 2000 लाइक चुका एक होप किया पर आप कर दोगे सबस्क्राइब आपको बता दू रियल मी 5 आईवे इसकी इंडिया लाउंच डेट के बारे में तो यह 9 जनवरी को यहां पर इंडिया में लाउंच अने वाले और इपको देखने को मिल जाएगा अगर स्पेक्स की बात करें तो मैं आपको बता दू रियल मी 5 जो आया था सेम टू सेम आपको यहां पर यह स्मार्टफोंस देखने को मिलता है फिर आपको यहां पर दो चेंज़ेस देखने को मिलेंगे सबसे पहला चेंज जो है वो इसकी थोड़ा बहुत आप बोल सकते हो बैक पनल को लेके रियल मी 5 और 5S में आपको ग्लॉसी टाइप का ग्रेटन फिनिश वाला बैक पनल मिला था यूँकि दिखने में काफी जबरदस था अब 5i की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको हाड प्लास्टिक याप बोल सकते हो मैट टाइप का आपको टेक्स्चर टाइप का फिनिश देखने को मिलेगा ग्लॉसी बिल्कुल भी नहीं है तो यहाँ पर जो बैक पनल में आपको चेंजस देखने को मिलेंगे लेकिन वही प्लास्टिक ही यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन रहने वाले हैं अगर हम बात करें यहाँ पर यह फोन के दूसरे चेंज के बारे में तो Realme 5 में आपको 13 Megapixel का Selfie Camera देखने को मिल रहा था जिबकि 5i में उसको डाउन ग्रेड करके 8 Megapixel कर जाए गया है और बाकी की सारी चीज़ागर हम बात करें चाहे उसके डिस्प्ले की बारे में बात करें वही 6.5 इंच का आपको जो HD Plus Resolution वाला Waterdrop नौच वाला डिस्प्ले मिलेगा वही आपको 3GB, 4GB अलग-अलग variants मिलेंगे ट्रिपल कार्ट स्लोट के साथ में वही आपको Snap Dragon का 665 देखने को मिलेगा वही आपको Quad Camera का Setup मिलेगा 12 Plus 8 Plus 2 Plus 2 Megapixel का 8 Megapixel का Selfie Camera जैसे के चेंज में आपको बताया वही 5000 एमेच की बैटरी है 10W के आपको Charging का Support मिलेगा फास्टर जान यहां पर भी नहीं है आपको Micro USB का Port मिलेगा fingerprint scanner के साथ में तो पूरा का पूरा Phone से में अब Realme यहां पर पता नहीं की यहां पर इंडिया में launch करें लेकिन अगर हम बात करें यहां पर Colors की तो यहां पर आपको दो नए Colors देखने को मिलेगे एक तो आपको Green Type का Color है एक आपको Blue Type का यहां पर Plain सा देखने को मिलेगा अगर हम बात करें Price Point के बारे में तो यहां पर जो 3GB 32GB वाला variant है वो आपको इंडिया में देखने को मिलेगा 7999 की Price Point पे जो 464 वाला variant है वो आपको 8999 की Price Point पे देखने को मिल चाहेगा So all in all यह मैं बुलूँगा अगर मैं मेरे honest opinion की बात करूँ तो 8000 वाला ठीक है जो लोगों का tight budget है तो Redmi 8 सबसे best smartphone तो 8000 की range में तो इसको definitely यहां पर यह टक कर देगा क्योंकि प्रोसेसर बेटर है बेटर लाइफ भी अच्छी खासी देखने को मिल रहे है तो Realme options जादा दे रहे में को लगता है यहांपर मेरे हिसाब से जो है मैं तब launch नहीं करते तो भी ठीक था अब कर दिये तो कुछ कर नहीं सकते definitely 8000 वाले variant को यह आप यह पर check out कर सकते हो क्या मुझे comment section ने बताना आपको नहीं लगता है Realme बहुत सारे smartphone एकी range में यहांपर launch कर रहे आपके क्या honest opinion है अगर यह smartphone आपको 8000 वाला विरेंट मिलता है तो आपके हिसाब से क्या लेने लग है नहीं है जो भी है जो बताना नीचे comments में सख होब कि मैं तो सबको वडियो पसंद नहीं होगी